Good morning students, SDM Public School, English Medium, Class 6, Subject, Hindi Language, Part 1, भाशा और व्याकरण भाशा वैसे आधने जिसके द्वाराम अपने विचारों का आधन प्रदान करते हैं भाशा के रूप भाशा के दो रूप होते हैं मौकित और लिखे मौकित इस माध्धम के द्वारा व्यक्ति बोल कर अपने विचार प्रकट करता है तरसानने वाला व्यक्ति उन विचारों को सुनकर उने ग्रहन करता है भाशा के इस रूप को मौकित भाशा या अमूत भाशा कहते हैं लिखित भाशा, इस माद्धम के द्वारा व्यक्ति लिखकर अपने विचार को प्रकट करता है, जिनको पढ़कर ही वह समझता है। भाशा के इसी रूप को लिखित भाशा भी कहते हैं। लिखकर हिंदी बिहार की भाशा है, इसके भागलपुर अंचल की अंगे का बोली जाती है, अंगे का बोली है, भोच्पुरी, हर्यानवी, राजस्थानी अन्य प्रमुख बोलियां है। भाशा और बोली में अंतर, भाशा और बोली में मुख्य अंतर यह है कि बोली सीमित य के लिए अमित कुछ चिन्नों की आवशक्ता होती है और संसार में विबिन भाषाओं को लिखने के लिए अनेक लिपियां भी प्रच लेते हैं देवनागी का विकास ब्रामी लिपी से हुआ जिस तरह से ब्रामी प्राची लिपी है जिसके हिंदी, बांगला, गुजराती अने भाषाओं की लिपियों का विकास हुआ भाषा और लिपी हिंदी हशक लिपीन देवनागी, संस्कृत की देवनागी, अंग्रेजी, फ्रेंच, पॉलिश, जर्मन, स्पैनिश, रोमन, मराठी, नेपाली देवनागी, पंजाबी, गुरु मुखी, उर्दू, अर्भी, फार्सी, फार्सी राजभास हिंदी तथा इसके रूप हिंदी हमारी राजभाषा है, 14 सितंबर 1949 को बारते संविदान सभा ने हिंदी को भारत संकी राजभाषा के रूप में स्वीकार किया, भारत के संविदान में हिंदी राजभाषा का दर्जा दिया गया है, संविदान के अनुछे 343 के अनुछार संग की राजभाषा हिंद प्रतेट राजी की एक अलग भाशा होती है और इसी भाशा को राजभाशा के नाम से जाना जाता है व्याकरण व्याकरण वाई शास्त्रे जिसके द्वारा भाशा का शुद्ध एवं मानक रूप बोलना समझना लिखना तथा पढ़ना आता है निम्लिकित प्रश्णों के उत्तर दीजिए कोई पाँच भाशा तका उनकी लिपी के नाम लिखिये हिंदी देवनागरी, संस्क्रिट देवनागरी, मराठी नेपाली, देवनागरी, पंजाबी, गुरु मुखी, उर्दू, अर्वी, पार्सी, फार्सी बोली और भाशा में क्या अंतर है भाशा वह साधने जिसके द्वारा हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं बोली सीमित या छोटे छेति में बोली जाती है किनकिन राज्जों ने हिंदी को दुवित्य भाशा के रूप में मानेता दी है पंजाब, गुज्राथ और महरास्ट्र ने हिंदी को दुवित्य भाशा के रूप में मानेता दी है प्रशन नम्बर चार व्याकरण के परिभाशा लिखिए व्याकरण वैच चास्त्र है जिसके दुवारा भाशा का शुद्ध एवं मानक रूप में बोलना, समझना, लिखना और पढ़ना आता है द्रविन परिवार के भाशाओं के नाम लिखिए तमिल, तेल, मल्यालम तथा कन्यट द्रविन परिवार के भाशाओं के नाम है